बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Fiaz Ansari. दोस्तों आज हम अंडे की बहुत ही Tasty और डिफरेंट रेसिपी लेकर आए हैं, इंशाल्लाह आपको बहुत ही पसंद आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ हमारे पास कढ़ाई है जिसमें जाएगा हाफ कप Cooking ऑयल और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा पाँच उबले हुए अंडे इसमें ऐड कर देंगे। अंडे हम करेंगे इसमें फ्राई और जब तक इसका जो कलर है थोड़ा सा गोल्डन नहीं हो जाता इसको फ्राई करते जाएंगे। तकरीबन दो ही मिनट में ये हो जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से कर लेंगे। फिर हमने इनको बाहर निकाल लेना है और उनको कर देते हैं साइड पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ हमारे पास चार दरमियाने साइज़ के टमाटर हैं जिसको हमने इस ऑयल में ऐड कर देना है और इनको भी हमने करना है फ्राई और इसको पकाएंगे इस ऑयल के अंदर। जैसे ये थोड़ा सा नरम हो जाएंगे तब हम इसमें ऐड कर देंगे पाउडर मसाले। तो सबसे पहले जाएगी इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जाएगी वन टीस्पून। वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे, वन फोर टीस्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे, दो बड़ी इलायची ऐड कर देंगे और दो छोटी इलायची ऐड कर देंगे बहुत ही खुशबू के लिए। एक तेज़पात ऐड कर देंगे और अब इन पाउडर मसालों के अंदर पकाएंगे इस टमाटरों को जब तक ये अच्छे तरीके से गल नहीं जाते। तो ये देखिए इनको हमने पका लिया, बहुत ही अच्छे तरीके से गल चुकी हैं, नरम पड़ चुकी हैं और इनकी पकाई भी हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे सब्जियां। तो सब्ज़ी के तौर पर इसमें जाएगा प्याज, एक छोटी प्याली प्याज ऐड कर देंगे, एक छोटी प्याली शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। इसकी कटिंग की हमने चौरस शेप में, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इन सब्जियों को पकाएंगे इस मसाले के अंदर और इसको हमने इतना ज़्यादा नहीं पकाना कि ये बहुत ज़्यादा नरम पड़ जाए, इसका थोड़ा सा क्रंच हम छोड़ देंगे ताकि ये खाने में और देखने में बहुत ही शानदार लगे। तो ये देखिए हमने इसको पका लिया तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। अब जो अंडे हमने फ्राई किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे और यहाँ हमने जो सब्ज़ी तकरीबन पका ली थी और जो अंडे हैं वो ऑलरेडी पके हुए हैं, तो इसको हमने यहाँ ज़्यादा नहीं पकाना, तकरीबन एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही Tasty और मज़ेदार। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे सब्ज़ धनिया तीन टेबल स्पून के करीब। तो ये देखिए इसको कर देते हैं मिक्स। तो ये दोस्तों अंडे की कढ़ाई बनती है, बहुत ही Tasty, देखने में शानदार। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसे आप मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं, इंशाल्लाह सभी को बहुत पसंद आएगी। अब ये बनकर तैयार भी हो चुकी है, झटपट तैयार हो जाती है। करते हैं इसको डिश आउट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अंडे की कढ़ाई बनकर तैयार हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अच्छा कमेंट भी जरूर कीजिएगा। तो दीजिए Fiaz Ansari को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।